तो दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से Wings ek Udaan के यूट्यूब चैनल में। तो आज जो हम टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो आपके जनरल नॉलेज के पोर्शन में सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे छोटा टॉपिक है और सबसे ज्यादा क्वेश्चंस, मिनिमम क्वेश्चंस इससे दो आ सकते हैं और मैक्सिमम इससे फोर भी आ सकते हैं। मैं किस बेसिस पे बोल रहा हूं, अगर आपने RTI act, J and K RTI act, इससे पहले जब हमारी स्टेट होती थी तो J and K RTI act 2009 एक अलग से जनरल नॉलेज में टॉपिक मेंशन होता था, और इस टॉपिक का अगर आप देखेंगे, इस टॉपिक में हार्डली तीन पेजेस का होता था ये, और इससे हर बार, हर बार कम से कम दो क्वेश्चंस आते थे सीधे सीधे। तो ऐसे जो टॉपिक्स हैं वो आपको बहुत एज दिलवा सकते हैं। तो सेम J&K जो रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट है दोस्तों, ये भी आपका बिल्कुल ऐसा ही टॉपिक है जो आपको बहुत सारे क्वेश्चंस क्या कर सकता है, आराम से निकलवा सकता है, राइट। तो मैंने बेयर एक्ट पढ़ा था, ठीक है, J&K Reorganization Act का ई गैजेट से निकाला था, उसको पढ़ के मैंने दो पेज का ये एक्ट बनाया, ठीक है। Important important sections, important important schedules मैंने डिस्कस किए। मुझे नहीं लगता, मेरी पूरी कोशिश है और मैं ये आपको बोल भी सकता हूं कि आपको मेरे इस पीडीएफ से, जो पीडीएफ का लिंक आपको यूट्यूब चैनल के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उस पीडीएफ में जो एक ही पेज है, दो पेज में नहीं, एक ही पेज में आपको आराम से क्वेश्चंस निकल जाएंगे, ठीक है। अब हम स्टार्ट करते हैं J&K Reorganization Act. लेकिन क्या सिर्फ यही एक्ट से क्वेश्चन आ सकते हैं कि इस एक्ट के, एक्ट के अलावा भी क्वेश्चन आ सकते हैं? हंड्रेड परसेंट आ सकते हैं। जैसे हमने J&K state को रीऑर्गेनाइज करा, रीऑर्गेनाइज करके इसको क्या बना दिया, स्टेट को रीऑर्गेनाइज करके हमने क्या बना दिया, हमने बना दी यूटी। 2019 में रीऑर्गेनाइज किया और यूटी बना दी, है ना, यूनियन टेरिटरी, जिसको डिवाइड कर दिया टू यूनियन टेरिटरीज में, एक है लद्दाख आपकी और एक है J&K। आपको यह भी क्वेश्चन आ सकता है कि यह करने की अथॉरिटी किसके पास है। इंडिया के जितनी भी स्टेट्स हैं, इंडिया की जितनी भी बाउंड्रीज हैं, ठीक है, उनको रीऑर्गेनाइज करने की अथॉरिटी या किस किस कौन सी ऐसी बॉडी है जिसको हमने एम्पावर किया है रीऑर्गेनाइज करने के लिए, यह भी क्वेश्चन आ सकता है। तो अब जो बॉडी इसको रीऑर्गेनाइज कर सकती है, किसको, आपकी किसी भी स्टेट को या यूटी को रीऑर्गेनाइज कर सकती है, वो अथॉरिटी हमने किसको दी है, वो एक लेजिस्लेटिव बॉडी है। लेजिस्लेटिव बॉडी मतलब कानून बनाने वाली बॉडी, लेजिस्लेटिव बॉडी मतलब लॉ मेकिंग बॉडी। वो law making body who has the authority to reorganize the states of India, वो कौन सी है?
वो अथॉरिटी का नाम है पार्लियामेंट। क्या नाम है दोस्तों? पार्लियामेंट। याद रखना, पार्लियामेंट एक ऐसी लेजिस्लेटिव बॉडी है जो पूरे यूनियन के लिए क्या करती है? लॉ फ्रेम करती है, लॉ बनाती है। Are you getting my point? और पार्लियामेंट जैसी बॉडी स्टेट में, जैसे पंजाब स्टेट हो गई, यूपी स्टेट होगी, एमपी स्टेट होगी, पार्लियामेंट जैसी लेजिस्लेटिव बॉडी जो अपने अपने स्टेट के बाउंड्री के अंदर एप्लीकेबल हुए लॉ को बनाएगी, उनका नाम होता है स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली। क्या नाम होता है दोस्तों? State legislative assembly. Parliament like body, ठीक है, in state is known as state legislative assembly, जो अपनी स्टेट के बाउंड्री, अपनी स्टेट के लिए क्या करेगी? लॉज बनाएगी। अब क्वेश्चन आपको आ सकता है कि ऐसे पूछा जा सकता है विच अमंग द फॉलोइंग, है ना, क्वेश्चन पूछा जा सकता है which among the following has the authority, has the authority to reorganize the state, reorganize the state. तो अगर यहां पे ऑप्शन है ए एग्जीक्यूटिव बॉडी, ठीक है, B parliament, C state legislative assembly, क्या दोस्तों सी स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली, और डी आ गया बोथ बी एंड सी। तो what you will write? The right answer is parliament. Who has the authority to reorganize the state? Parliament. Now ये अथॉरिटी किसने दी है पार्लियामेंट को रीऑर्गेनाइज करने की? तो अथॉरिटी दी है कॉन्स्टिट्यूशन ने। किसने दी है दोस्तों? कॉन्स्टिट्यूशन ने एम्पावर किया है क्या? पार्लियामेंट को रीऑर्गेनाइज करना किसी भी स्टेट को, किसी भी स्टेट की बाउंड्री को। अगर बाई चांस तेलंगाना आंध्र प्रदेश से टूट के बना है तो रीऑर्गेनाइज किसने किया? आंध्र प्रदेश की स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली ने नहीं किया। रीऑर्गेनाइज किसने किया? पार्लियामेंट ने किया। किसने किया? Parliament. Are you getting my point? आपको समझ आ रहा है? और ये अथॉरिटी किसने दी है? ये अथॉरिटी दी है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ने। अब क्वेश्चन आ सकता है कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के किस हिस्से में यह मेंशन्ड है कि parliament is authorised to reorganise the states of India, तो वो कौन सा पार्ट है दोस्तों? Part first of the Indian constitution.
Part one of the Indian constitution ये डील करता है किसके साथ? रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ स्टेट्स के साथ। और इस पार्ट वन का जो टाइटल है, पार्ट वन का टाइटल क्या है? यूनियन एंड इट्स टेरिटरी। क्या टाइटल है? Union and its territory. और इस पार्ट वन में कितने आर्टिकल्स आते हैं? आर्टिकल्स वन टू फोर। बच्चा याद रखना, part first of the Indian constitution, ठीक है, from articles one to four deals with union and its territory. किसके साथ डील करता है? यूनियन एंड इट्स टेरिटरी के साथ डील करता है। और यही पे, यही पार्ट है जो क्या करता है, कॉन्स्टिट्यूशन का पार्लियामेंट को ऑथोराइज करता है किसी भी स्टेट को रीऑर्गेनाइज करने की। ठीक है दोस्तों, अभी currently there are how many parts? There are 25 parts. जैसे आपको पता होगा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जो है, it is the lengthiest constitution in the world, right? तो कॉन्स्टिट्यूशन के हमने क्या कर दिए, हिस्से कर दिए। अभी प्रेजेंटली कितने हिस्से? 25 पार्ट्स है। कितने हिस्से किए? 25 हिस्से किए हैं। जो पार्ट फर्स्ट है वो किसके साथ डील करता है? यूनियन एंड टेरिटरी के साथ डील करता है। और पार्ट फर्स्ट में ही रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ स्टेट्स की बात की गई है। तो आपको क्वेश्चन ऐसे पूछे जा सकते हैं कि which among the following body has the authority to reorganize state, in which part of the Indian constitution, ठीक है, parliament is authorized to reorganize the state, that is part one. कौन सा दोस्तों? पार्ट वन। क्या ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है? नहीं है, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट इंपॉर्टेंट है। अब क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है कि आपको पहले पता होना चाहिए पार्लियामेंट किससे मिलकर बना हुआ है दोस्तों। Parliament is made up of Lok Sabha, Rajya Sabha and president. ये तीन मिलके क्या बने हुए हैं? तीन मिलके क्या बनाते हैं? पार्लियामेंट बनाते हैं। पार्लियामेंट क्या है? Law making body, legislative body. अब आपको क्वेश्चन आ सकता है कि जब भी स्टेट को रीऑर्गेनाइज, अगर सपोज करो मुझे इस मार्कर पे लॉ बनाना है, ठीक है, इस पेन पे लॉ बनाना है, तो इसको ये पहले इंट्रोड्यूस होगा पार्लियामेंट पे। इंट्रोडक्शन, इंट्रोड्यूस किस फॉर्म में होगा? बिल की फॉर्म में होगा। किसके फॉर्म में होगा? बिल की फॉर्म में। सपोज करो ये इंट्रोड्यूस हुआ लोकसभा में, तो कैसे माना जाएगा कि ये बिल लॉ बनाना चाहते हैं लोकसभा को by vote, by majority vote इसको क्या करना पड़ेगा? हामी भरनी पड़ेगी, यस करना पड़ेगा, तो माना जाएगा लोकसभा से क्या हो गया? पास हो गया। अगर लोकसभा में इंट्रोड्यूस हुआ, ये पास हुआ बिल लोकसभा से कहां पहुंचेगा? राज्यसभा में।
अगर राज्यसभा ने भी बाय मेजॉरिटी, मेजॉरिटी में अभी आपको समझाऊंगा कौन सी मेजॉरिटी, बाय मेजॉरिटी अगर बोला वोट करके कि yes we want to make law on this bill, तो दोनों हाउसेस को क्या माना जाएगा? पास माना जाएगा। फाइनली ये बिल किसके पास पहुंचेगा? ये बिल पहुंचेगा प्रेसिडेंट के पास। अगर प्रेसिडेंट ने इस पे असेंट दे दी, इसमें हामी भर दी कि हाँ ये लॉ बनना चाहिए, अगर असेंट दे दिया तो ये क्या बन जाएगा? लॉ और एक्ट। लॉ और एक्ट बनने से पहले ये जो इंट्रोड्यूस है in the form of bill, जब ये पार्लियामेंट से पूरा पास हो जाएगा, इसको प्रेसिडेंट से भी पास हो जाएगा, इसको क्या बोलेंगे हम? लॉ और एक्ट। अब क्वेश्चन आ सकता है कि जो रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ स्टेट को लेकर जो बिल है, इनमें से कौन से हाउस के पास पावर है उसको इंट्रोड्यूस करने की? हाँ, the bill related to reorganisation of states, इन दोनों में से कौन से हाउस के पास पावर है इस बिल को इंट्रोड्यूस करने के? तो याद रखना both houses have the equal power. दोनों में से कोई भी हाउस क्या कर सकता है, इसको इंट्रोड्यूस कर सकता है रीऑर्गेनाइजेशन बिल को। याद रहेगा आपको, समझ गए? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब एक और चीज दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट, एक और चीज बहुत इंपॉर्टेंट है कि पहले हम थोड़ा सा पार्ट फर्स्ट के आर्टिकल्स को समझ लेते हैं। किसको समझ लेते हैं? पार्ट फर्स्ट के आर्टिकल्स को समझ लेते हैं, राइट? ठीक है, आर्टिकल्स 1 टू 4। दोस्तों आर्टिकल 1 क्या है? आर्टिकल 1 सिंपल है। आर्टिकल 1 क्या बोलता है? उसका टाइटल है इंडिया that is Bharat. बड़ी बार क्वेश्चन आया है कि आर्टिकल 1 क्या बोलता है, तो आर्टिकल 1 बोलता है क्या? India that is Bharat. अगर आप लोगों ने हिस्ट्री पढ़ी होगी, मॉडर्न हिस्ट्री, तो मॉडर्न हिस्ट्री में आपको पता चलेगा एक 1946 में एक प्लान आया था, जिस प्लान का नाम था कैबिनेट मिशन प्लान। क्या नाम था दोस्तों उसका? Cabinet mission plan. इस कैबिनेट मिशन प्लान ने किसको कॉन्स्टिट्यूट किया था, किसको बनाया था? कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को बनाया था। किसको बनाया था? कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को बनाया था। इस कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का काम क्या रखा था? इस कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का काम रखा था कि इसको कॉन्स्टिट्यूशन बनाना है किसके लिए? इंडिया के लिए। तो तब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो किससे कॉन्स्टिट्यूट थी, कैबिनेट मिशन प्लान के अकॉर्डिंगली बनी थी, उसमें चुने हुए जो लोग थे, उसमें जो लोग थे उस असेंबली में जो रिप्रेजेंट कर रहे थे, उसमें कुछ लोग बोल रहे थे कि देश का नाम होना चाहिए इंडिया, कुछ बोल रहे थे देश का नाम होना चाहिए भारत। तो हमने क्या नाम रख दिया? India that is Bharat, which is mentioned in which article? Article 1। और ये किस पार्ट में है? पार्ट फर्स्ट में है। इस आर्टिकल 1 में इंडिया और इंडिया की कितनी स्टेट्स है, कितनी यूनियन टेरिटरीज है, उसके टेरिटोरियल एक्सटेंट के बारे में भी बात की है कि उसकी टेरिटोरियल लिमिट कहां है, कहां एक्सटेंट, कितनी, कितनी लैंड एक्सटेंशन है कंट्री की। Are you getting my point? समझ रहे हैं? This was article 1। Now what is article 2? दोस्तों आर्टिकल 2 क्या है?
आर्टिकल 2 बोलता है admission of those states, admission of those states which are not part of Indian Union, which are not part of Indian Union. मतलब, मतलब अगर आप देखो, पहले आप आर्टिकल 2 क्या बोल रहा है? आर्टिकल 2 बोल रहा है admission of those states which are not part of Indian Union. इसका मतलब क्या है दोस्तों? इसका मतलब है सपोज, सपोज करो बलूचिस्तान एक प्रोविंस है किसका? पाकिस्तान का। यहां पे आपको पता है क्या, इंडिपेंडेंस के लिए सिविल वॉर, वॉर चल रही है यहां पे, राइट, ठीक है, पाकिस्तान के साथ। कल को ऐसा हो जाता है कि बलूचिस्तान पाकिस्तान से टूट जाता है और एक इंडिपेंडेंट कंट्री बन जाती है, लेकिन फिर भी बलूचिस्तान को बहुत ज्यादा क्या कहते हैं प्रॉब्लम्स आ रही हैं उसकी नेबरिंग कंट्री पाकिस्तान की वजह से, ठीक है, कि वो अपने डिफेंस को मेंटेन नहीं कर, कर पा रहे। तो उनको ये लगा कि भाई मेरी एक और जो नेबरिंग कंट्री है इंडिया, मुझे इसको क्या कर देना चाहिए, सीड कर देना चाहिए, उसके, उसको ज्वाइन कर लेना चाहिए। तो अगर एक ऐसी टेरिटरी जो इंडिया का हिस्सा नहीं है वो क्या बनना चाहती है, इंडिया का पार्ट बनना चाहती है, तो ये किस आर्टिकल में मेंशन्ड है? It is mentioned in article 2। किस आर्टिकल में मेंशन्ड है? आर्टिकल 2। कल को श्रीलंका चाइनीज एग्रेशन की वजह से, चाइना का एग्रेशन ज्यादा होने के वजह से, वजह से इंडियन ओशन में अगर श्रीलंका को अपने डिफेंस या श्रीलंका को अपनी कंट्री अच्छे से क्या नहीं हो रही, एडमिनिस्ट्रेशन नहीं हो रही, और वो चाहती है क्या बनना पार्ट, इंडिया का पार्ट बनना, तो कौन से आर्टिकल में पार्लियामेंट को ये बोला है कि आप उस टेरिटरी को क्या कर सकते हो, एडमिट कर सकते हो इंडियन यूनियन में, that is article 2। You got my point? Article 1 समझ आया, आर्टिकल 2 समझ आया, आर्टिकल 3, आर्टिकल 3, आर्टिकल 3 क्या बोलता है? रीऑर्गेनाइजेशन, रीऑर्गेनाइजेशन और ऑल्टरेशन ऑफ दो स्टेट्स और alteration of those states which are part of India, which are part of, which are part of Indian Union or India, right? जैसे J&K reorganize हुआ, J&K was the erstwhile state, was already part of India, and J&K is now reorganized into two union territories. One is Union Territory of Ladakh, one is Union Territory of J&K. तो ये किस आर्टिकल में ये बताया है कि आप ऑलरेडी जो स्टेट्स हैं उनको रीऑर्गेनाइज अगर कर, आपने करना है तो पार्लियामेंट को किस आर्टिकल के अंदर ये ऑथोराइज किया? आर्टिकल 3 के अंदर।
Are you getting my point? Article 2 क्या था? Admission of those states which are not part of India. Article 3 क्या? ऑल्टरेशन, बदलाव उन स्टेट्स का या उनको रीऑर्गेनाइज करना वो which are already part of India. अब पंजाब, पंजाब टूटा, किसमें बना? एक यूनियन टेरिटरी बनी जिसका नाम है Chandigarh, which is common capital between Punjab and Punjab से टूटी हुई एक और स्टेट जिसका नाम है हरियाणा। अब Punjab was already part of India, तो किस आर्टिकल में इसको रीऑर्गेनाइज किया? आर्टिकल 3। लेकिन कल का पंजाब का वो प्रोविंस जो पाकिस्तान में है वो अगर इंडियन यूनियन में एंटर करना चाहता है तो किस आर्टिकल में आएगा? आर्टिकल 2 में। Are you getting my point? आप समझ गए? अब दोस्तों रीऑर्गेनाइजेशन की बात की है तो रीऑर्गेनाइजेशन में क्या-क्या कर सकते हैं बच्चा? रीऑर्गेनाइजेशन में एक स्टेट को स्प्लिट करके दो स्टेट्स भी बना सकते हैं, या एक ही स्टेट को स्प्लिट करके दो स्टेट और एक यूनियन टेरिटरी भी बना सकते हैं। एग्जाम्पल आपकी पंजाब, हरियाणा, एग्जाम्पल आपकी आगे क्या, चंडीगढ़, चंडीगढ़ यूनियन टेरिटरी और दो स्टेट है। अब एक स्टेट को स्प्लिट करके हम टू यूनियन टेरिटरीज भी बना सकते हैं, बनाई ना, कहां पे? हमारे J&K में। और इसमें बाउंड्री भी ऑल्टर कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? स्टेट की बाउंड्री भी ऑल्टर कर सकते हैं, या स्टेट की बाउंड्री कम कर सकते हैं या स्टेट की बाउंड्री बढ़ा सकते हैं। इसमें नाम भी चेंज कर सकते हैं, रीनेम क्या कर सकते हैं? नाम भी चेंज कर सकते हैं। Reorganisation under article 3, alteration under article 3, समझिए आप कि किस किस तरीके की ऑल्टरेशन हो सकती है। क्लियर हो गया? अब आर्टिकल 3 बोलता है रीऑर्गेनाइजेशन करने का काम किसका है? सबका पार्लियामेंट का काम है। किसका काम है? पार्लियामेंट का। और पार्लियामेंट में बोथ हाउसेस, ठीक है, have the power to introduce the reorganisation bill. Rajya Sabha भी कर सकता है, लोकसभा भी कर सकता है। एग्जाम्पल है ना, J&K Reorganization Act पहले कहां इंट्रोड्यूस हुआ? राज्यसभा में इंट्रोड्यूस हुआ। जो आज मैं पीडीएफ शेयर करूंगा वहां पे लिखा हुआ है 5 अगस्त 2019 को राज्यसभा में इंट्रोड्यूस हुआ, उसी दिन पास हो गया। तो both houses have equal power related to what? Introduction of reorganisation bill. Clear है दोस्तों? अब बोल रहे हैं लेकिन बिफोर इंट्रोड्यूसिंग, कोई भी हाउस अगर इंट्रोड्यूस कर रहा है, before introducing the bill prior recommendation, क्या? Prior recommendation of president is mandatory, president is mandatory.
क्या बोला है? इंट्रोड्यूस करने से पहले, अगर राज्यसभा इंट्रोड्यूस करना चाहती है, लोकसभा इंट्रोड्यूस करता है, उससे पहले प्रेसिडेंट की रिकमेंडेशन इंपॉर्टेंट है। जब तक प्रेसिडेंट आपको रिकमेंड नहीं करेगा इंट्रोडक्शन के लिए, तब तक आप इंट्रोड्यूस नहीं कर सकते। फिर कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 3 में एक और बात बोली है कि president before recommending to the parliament, to Lok Sabha और राज्यसभा, ये बिल रिकमेंड करने से पहले प्रेसिडेंट को उस स्टेट की स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली, उस स्टेट की स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के सामने ये बिल क्या करना है, रखना है। उनके सामने उनको बिल, बिल भेजना है कि आपकी हम क्या करने वाले हैं, जो कंसर्न स्टेट है कि हम उसको रीऑर्गेनाइज करने वाले हैं। Are you getting my point? पहले बिल कोई भी इंट्रोड्यूस कर सकता है, लोकसभा भी राज्यसभा भी, कौन सा रीऑर्गेनाइजेशन का, बट इंट्रोड्यूस करने से पहले प्रेसिडेंट रिकमेंड करेगा तभी इंट्रोड्यूस होगा। लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन बोल रहा है प्रेसिडेंट रिकमेंड करने से पहले भी उसको क्या करना है, ये बिल उस स्टेट की स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के आगे रखना है जो क्या होने वाली है, रीऑर्गेनाइज होने वाली है। आपको क्लियर हो रहा है? अब क्या बोला है? बोला है कोई भी रिकमेंडेशन, कोई भी रिकमेंडेशन अगर स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली दे रही है प्रेसिडेंट को, कोई भी रिकमेंडेशन जो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली ने प्रेसिडेंट को दी, किसको दी दोस्तों? कोई भी रिकमेंडेशन अगर प्रेसिडेंट को दी तो that is not binding on him, that is not binding on president. अगर स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली बोलती है नहीं रीऑर्गेनाइज नहीं करना, तो तभी प्रेसिडेंट की मर्जी है वो करे या ना करे। जो भी रिकमेंडेशन स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली देगी that is not binding on the president. याद रखिएगा ये जो मैं चीजें बोल रहा हूं ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके J&K Reorganization Act 2019 को लेके, याद रहेगा, क्लियर है? अब बोलते हैं, एक मिनट मुझे टाइम देखने दो, ठीक है। अब बोलते हैं कि अगर ये बिल लोकसभा में जाता है या राज्यसभा में जाता है, कहां जाता है? लोकसभा में, राज्यसभा में जाता है, तो कैसे माना जाएगा कि ये दोनों हाउस में से पास हो गया है? तो ईच हाउस को इसको मेजॉरिटी से पास करना पड़ेगा। किससे पास करना पड़ेगा? मेजॉरिटी से पास करना पड़ेगा। और उस मेजॉरिटी का नाम क्या है? Simple majority. Very important question, याद रखना। कौन सा? कि reorganisation bill must be passed by simple majority. एक होती है सिंपल मेजॉरिटी, बहुत सारी majority, simple majority, absolute majority, special majority, special majority with half assent of half of the states. लेकिन यहां पे रीऑर्गेनाइजेशन जब भी करना है तो दोनों हाउस को अलग-अलग सिंपल मेजॉरिटी से पास करना पड़ेगा बिल को। Now what is the meaning of simple majority?
सिंपल मेजॉरिटी का मतलब है, सिंपल मेजॉरिटी मतलब है more than, more than 50% of members, members present and voting. क्या दोस्तों? More than 50% of members present and voting. बहुत बहुत डीप मीनिंग है इसका। अब टोटल स्ट्रेंथ अगर आप देखोगे लोकसभा की, किसकी? लोकसभा की, तो दैट इज 545। अब 545 में क्या हो गए? अराउंड सिर्फ 100 प्रेजेंट है। कौन प्रेजेंट है? 100 मेंबर्स प्रेजेंट है, बाकी सारे एब्सेंट है। तो जितने प्रेजेंट हैं उनका मोर देन 50%, उसको बोलते हैं सिंपल मेजॉरिटी। अगर 200 प्रेजेंट है तो 200 का member present, not total strength. कितना बोला? जो मेंबर प्रेजेंट है। तो अगर 100 मेंबर प्रेजेंट है उसका कितना? मोर देन 50%। अगर 200 प्रेजेंट है उसका मोर देन 50%। तो अगर मोर देन 50% ने जितने प्रेजेंट मेंबर्स उसके मोर देन 50% मेंबर्स ने अगर क्या कर दिया, वोट कर दिया, तो उसको माना जाएगा पास, और उस मेजॉरिटी को हम क्या बोलेंगे? Simple majority. क्लियर हुआ दोस्तों? इसमें कोई टेंशन तो नहीं? बहुत सिंपल था कि part first of the Indian constitution deals with union and its territory, और यही पार्ट ऑथोराइज करता है पार्लियामेंट को रीऑर्गेनाइज करने का। अगर ऐसी स्टेट जो इंडिया का पार्ट नहीं है उसको रीऑर्गेनाइज करना है तो आर्टिकल 2, अगर ऐसी state which is already part of India, which is part of India, उसको रीऑर्गेनाइज करना है तो आर्टिकल 3। मेरी बात आपको क्लियर होगी? मेजॉरिटी कौन सी? Simple majority. Introduction Lok Sabha Rajya Sabha दोनों हाउस में से किसी में भी हो सकता है, बट इंट्रोड्यूस करने से पहले प्रेसिडेंट क्या करेगा, उनको रिकमेंड करेगा, तब इंट्रोड्यूस करेंगे। साथ साथ में कॉन्स्टिट्यूशन ने यह भी बोल दिया कि अगर प्रेसिडेंट रिकमेंड करेगा, उससे रिकमेंड करने से पहले उसको ये कंसर्न्ड बिल जो है वो कंसर्न्ड स्टेट की स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के आगे प्रेजेंट करना है। ठीक है दोस्तों, समझ गए? अब हम चलें एक्ट पे। अब चलते हैं दोस्तों हम एक्ट पे। आज पूरा तो हम कंप्लीट नहीं कर पाएंगे, बट वी विल ट्राई कि मैक्सिमम कर पाए। ठीक है दोस्तों, आई होप आपको ये ग्रीन बड़े अच्छे से दिख रहा है। यही पीडीएफ आपको आराम से मिल जाएगी। ठीक है, ये पीडीएफ आपको आराम से मिल जाएगी। तो दोस्तों ये है J&K Reorganization Act 2019। तो अब इस एक्ट ने क्या किया दोस्तों, सबसे पहले हम वही देखते हैं।
दोस्तों इस एक्ट ने J&K स्टेट को बाइफर्केट कर दिया, डिवाइड कर दिया बिटवीन टू यूनियन टेरिटरीज। एक यूनियन टेरिटरी है union territory of J&K और एक यूनियन टेरिटरी है यूनियन टेरिटरी ऑफ लद्दाख। दोस्तों 5 अगस्त 2019 को यह बिल इंट्रोड्यूस हुआ था कहां पे? राज्यसभा में, और इसी दिन बाय सिंपल मेजॉरिटी राज्यसभा ने इसको पास भी कर दिया था। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, याद रखना। अब 6 अगस्त 2019 को यह बिल पास हो गया, किसने पास कर दिया? लोकसभा ने, अगेन बाय सिंपल मेजॉरिटी। और 9 अगस्त 2019 को इस बिल को प्रेसिडेंट ने क्या दे दी? एसेंट दे दी, और यह क्या बन गया? एक्ट और लॉ। अगर प्रेसिडेंट इसको एसेंट ना देते तो यह होता J&K Reorganization bill 2019। J&K Reorganization Act 2019 का मतलब है कि ये क्या हो चुका है, प्रेसिडेंट ने पास कर दिया, पार्लियामेंट से पूरा पास हो गया ये। मेरी बात आपको क्लियर हो गई, समझ गए? अब ये एक्ट बन चुका है, एक्ट लागू नहीं हुआ। एक्ट को इंप्लीमेंट कब किया हमने, लागू कब किया? 31 अक्टूबर 2019। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अगर आपने देखा हो इंस्ट्रूमेंट ऑफ एसेशन, बड़ी बार क्वेश्चन आता था कि इंस्ट्रूमेंट ऑफ एसेशन को कब क्या किया है, एग्जीक्यूट किया है, कब साइन किया है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपको नहीं भूलने है। छोटा ये एक पेज है बट बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको बहुत एज देगा ये टॉपिक, ठीक है। अब चलते हैं हम आगे। बोला इस एक्ट में क्या है दोस्तों? बच्चा J&K Reorganization Act 2019 में कितने सेक्शंस हैं? 103 सेक्शंस हैं, जिनको डिवाइड किया हमने 14 पार्ट्स में और 5 शेड्यूल्स हैं इसमें। कितने शेड्यूल्स हैं इसमें? 5 शेड्यूल्स हैं। अब पार्ट फर्स्ट क्या बोलता है दोस्तों? बच्चा पार्ट फर्स्ट का अगर आप बेयर एक्ट पढ़ेंगे तो पार्ट फर्स्ट का टाइटल है प्रीलिमिनरी। तो प्रीलिमिनरी का मतलब है जो भी वर्ड्स, जो भी टाइटल मेंशन्ड है इस एक्ट में उसकी डेफिनेशन। जैसे lieutenant governor, what is the meaning of lieutenant governor, किसमें मेंशन्ड है? पार्ट फर्स्ट में। What is the meaning of advocate general, किसमें मेंशन्ड है? पार्ट फर्स्ट में। मेरी बात आपको क्लियर होगी? तो पार्ट फर्स्ट क्या है? पार्ट फर्स्ट जो टाइटल है प्रीलिमिनरी, और ये क्या करता है, जितने भी टर्मिनोलॉजीज हैं, जितने भी वर्ड्स हैं उनको डिफाइन करता है। समझ गए? अब चलते हैं हम किसमें, पार्ट सेकंड में। वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों, पार्ट सेकंड में जो सेक्शन 3 है उसने किसकी फॉर्मेशन की है? उसने फॉर्मेशन की है यूनियन टेरिटरी ऑफ लद्दाख की। बच्चा क्या पार्ट सेकंड में सेक्शन 3 ने किसकी एस्टेब्लिशमेंट की है? Union territory of Ladakh. और यही सेक्शन बताता है कि यूनियन टेरिटरी ऑफ लद्दाख में कितनी डिस्ट्रिक्ट्स हैं? कारगिल और लेह डिस्ट्रिक्ट्स हैं।
मतलब union territory of Ladakh consist of how many district? Two districts, Kargil and Leh, mentioned in which section? Under section 3। और कौन सा पार्ट? पार्ट सेकंड। ठीक है दोस्तों, अब चलते हैं आगे। पार्ट सेकंड में ही सेक्शन 4 है, पार्ट सेकंड में ही सेक्शन 4 है, जो क्या बोलता है, किसकी फॉर्मेशन की बात करता है? यूनियन टेरिटरी ऑफ J&K की फॉर्मेशन की। और बोलता है J&K जो यूनियन टेरिटरी ऑफ J&K है, ये उन सब स्टेट्स से मिलकर बना हुआ है, अर्स्टवाइल J&K स्टेट्स को छोड़ के दो डिस्ट्रिक्ट्स को। कौन से डिस्ट्रिक्ट्स? कारगिल एंड लेह। थोड़ी करेक्शन करूंगा मैं वापस। मैंने बोला कि अंडर सेक्शन 4 क्या किसकी बात करता है? Formation of union territory of J&K, right, ये बात करता है। और इसके साथ में ये बोला है कि J&K, union territory of J&K comprises of all district of erstwhile state. Erstwhile क्या हो गया? Former state, except two district, Kargil और लेह, इसको छोड़ के यूनियन टेरिटरी ऑफ J&K में वो सारी डिस्ट्रिक्ट्स हैं जो डिस्ट्रिक्ट्स J&K स्टेट में होती थी। क्लियर हो गया दोस्तों, समझ गए? आज हम दोस्तों इतना ही रखेंगे, इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी। इसी पे हम बहुत जल्दी जैसे ये खत्म करेंगे हम इसी पे एमसीक्यूज लेके आएंगे, ठीक है। तो दोस्तों और डिटेल में अगर आपको पढ़ना है तो आप हमारे धुरीना ऐप में जाएं। किसमें जाएं दोस्तों? धुरीना ऐप में जाके आप क्या कर सकते हैं, धुरीना ऐप में जाके आप, आप हमारे कोर्स का एक्सेस ले सकते हैं। उसमें geography, history, English, accounts, economy, maths, ये सारे सब्जेक्ट्स उसमें अभी पढ़ाए जा रहे हैं, ठीक है। तो दोस्तों धुरीना ऐप डाउनलोड करना, उसमें कोर्स अवेल करना मत भूलिएगा। Thank you so much guys, thank you.